हेलो, जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। साथियों, यहाँ पर हम सॉल्व करने वाले हैं आईटीआई का पेपर, जो कि आज का पेपर जो हुआ है 14 दिसंबर 2021 का जो पेपर हुआ है, इसका आंसर की हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपका इलेक्ट्रीशियन का पेपर है और ये आपका Practical का है। यहाँ पर देख सकते हैं और भी बहुत सारे ट्रेड हो गए जो कि यहाँ पर सेमी क्वेश्चन देखने को मिला था, क्योंकि जो और भी मैंने आपको ड्राइंग का पेपर सॉल्व कराया था उसमें बहुत सारे ऐसे ट्रेड थे जो कि एक ही ट्रेड का अलग अलग यहाँ पर ट्रेडों में पूछा गया था। तो सभी लोग अपना मिला लीजिएगा और ये क्वेश्चन नहीं होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। सबसे पहले यहाँ पर हम क्वेश्चन को पढ़ के आपको बता देते हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन मिला लीजिएगा। यहाँ पर measure certificate giving gravity of battery of voltage with load using, माने यहाँ पर लोड के साथ यहाँ पर बैटरी का यहाँ पर आपको प्रयोग करने का यहाँ पर कह रहा है कि आप इसका प्रयोग लिखिए। देखिए कुछ लोगों को ये कन्फ्यूजन था कि सर ये इसमें तीन क्वेश्चन दिया गया, लेकिन ये तीन क्वेश्चन नहीं है, एक ही में आपसे क्या पूछा गया है, एक में आपसे कह रहा है कि इसके टूल्स के बारे में लिखें, मतलब कि किस किस टूल्स का आप इसमें उपयोग करें उन सारे टूल्स को लिखिए। और सी में यहाँ पर कह रहा है कि बैटरी वोल्टेज का लोड के साथ ज्ञात कीजिए कि यह अब चार्जिंग के समय इस पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो इसको भी आपको ज्ञात करना था। तो ए बी सी ये आपका एक ही प्रयोग में हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कितने क्वेश्चन थे टोटल, इसमें आपको तीन क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं, जो कि फर्स्ट ये आपका आता है, सेकेंड आपको ये देखने को मिलता है और ये आपका थर्ड जो ये आपको देखने को मिलता है, जिसमें अलग अलग क्वेश्चन है और तीन ही आपको क्वेश्चन करने थे। तो चलिए इसको हम सॉल्व करके बताते हैं बिल्कुल क्रम वाइज। वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इस वीडियो पर मैं टारगेट रखता हूँ 500 लाइक की, 500 लाइक हो जाना चाहिए। तो सबसे पहला साथियों जो यहाँ पर था उसका आप उद्देश्य में लिखेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं उद्देश्य आप इसका लिखेंगे, जो कि हेडिंग रहेगा उद्देश्य, इसमें लिखेंगे शुष्क सेल को जोड़कर विशेष वोल्टेज और धारा उत्पन्न करना, ये आपका हो जाएगा ऑब्जेक्ट में। इसके बाद साथियों यहाँ पर परिचय में लिखेंगे, मतलब कि इस जो कर रहे हैं आप Practical जो कर रहे हैं उसका आप परिचय थोड़ा सा इसकी जानकारी देंगे कि वोल्टेज और धारा प्राप्त करने के लिए सेल को विभिन्न प्रकार से जोड़ा जाता है। एक से अधिक सेलों को श्रेणी क्रम या समांतर क्रम में संयोजित करना उनका समूह कहलाता है। ये आप इसको लिखना है परिचय में, यदि आपने लिखा होगा तो बिल्कुल आपको नंबर मिलेगा। इसके बाद साथियों नीचे आ जाना है, यहाँ पर आपको आवश्यक सामग्री अर्थात आवश्यक उपकरण या सामग्री आपको मोटी हेडिंग देखना है। स्केच से दिए होंगे तो अच्छा है, यदि ब्लैक पेन से भी दिए होंगे तो कोई बात नहीं है, लेकिन जो स्केच से होता है थोड़ा सा हाईलाइट होता है तो ज़्यादातर ध्यान जो पड़ता है आपको यहाँ पर स्केच पे देखने को मिलता है, क्योंकि मोटा होता है और वहाँ पे अच्छा भी लगता है अच्छे से आप लिखते हैं तो। अब इसमें आपको क्या लिखना है साथियों, जिस चीज़ का आप उपयोग कर, जैसे कि इसमें शुष्क सेल का प्रयोग किया गया है, एमीटर का प्रयोग किया गया है, वोल्ट मीटर का प्रयोग किया गया है, एयर डीसी सप्लाई का प्रयोग किया है, तो ये सारी इस चीज़ों को आपको उपकरण में यहाँ पर लिखना है। इसके बाद साथियों यहाँ पर लिखना है सुरक्षा सावधानियाँ और निर्देश, ये भी आपका हेडिंग रहेगा, जिसमें आपको पहला पॉइंट लिखना है सभी सेल को जांच करना परिपथ बनाना, मतलब कि जांच कर परिपथ को बनाना है। दूसरी बात यहाँ पर आपको लिखना था कि संयोजन ढीले नहीं होने दे, क्योंकि ऐसा होने पर सेल में उपयुक्त धारा प्रयुक्त नहीं हो पाएगी। ये आपका दूसरा हो जाता है। इसके बाद साथियों यहाँ पर तीसरा जो है, यहाँ पर इसमें कहा जा रहा है कि उपयुक्त या अधिक मान की विद्युत धारा अथवा अधिक समय तक विद्युत धारा प्राप्त करने के लिए सेलों को समांतर क्रम में संयोजन करें। ये आपका तीसरा हो जाता है सुरक्षा और सावधानियां में। यदि आपने इस तरह लिखा होगा तो बिल्कुल आपको नंबर मिलेगा। कार्यविधि की बात करें साथियों तो यहाँ पर कार्यविधि आपको लिखना था, सेल को श्रेणी क्रम में जोड़ते समय एक सेल का ऋण सिरा दूसरे सेल के धन सिरे से एक और दूसरे सेल को ऋण सिरा तीसरे सेल के धन सिरे से चित्रानुसार संयोजित करते हैं। इसके बाद यहाँ पर दूसरे की बात करें तो इसमें लिखना था आपको कि सेलों को इस प्रकार जोड़ने पर कुल वोल्टता नीचे दिए गए समीकरण द्वारा दर्शाई जाती है। जैसे कि यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको जो फिगर बनाना था इसका इस तरह ही बनाना था और इसमें आपको सारे वोल्टों को सीरीज में दर्शाना था। जैसे कि भी बराबर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आपका एक सिरा दूसरे से जुड़ा हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों को आपको यहाँ पर बनाते हुए चलना था और इस तरह यदि आप बनाए होंगे तो आपको बिल्कुल नंबर मिलेगा। इसके बाद साथियों यहाँ पर क्या करना था आपको, नीचे आ जाइए। यहाँ पर तीसरे में आपको लिखना था कि सेलों को समांतर क्रम में जोड़ते समय सभी सेलों को सिरे एक बिंदु पर तथा ऋण सिरे से दूसरे बिंदु पर संयोजित करें, जो कि ये आपका जो होता है आपका किसमें समांतर में होता है, पैरेलल में आपको इस तरह बनाना था। यदि आपने बनाया होता तो बिल्कुल आपको नंबर मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको चौथे में यहाँ पर लिखना था इसके बारे में, यदि आपने ज्ञात किया होगा, क्योंकि इसमें वोल्टेज ज्ञात करने की बात किया जा रहा है, तो वोल्टेज दिए गए समीकरण के अनुसार यहाँ पर दर्शाया गया है, यह आप देख सकते हैं, बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट है। इसके बाद यहाँ पर आपको परिणाम लिखना था, मतलब कि प्रयोग करने के बाद आपका रिजल्ट क्या आया, तो आप लिखेंगे विशेष वोल्टता और धारा प्राप्ति हेतु सेलों के श्रेणी और समांतर संयोजनों का सफल अध्ययन किया गया, मतलब कि प्रयोग हम सफलतापूर्वक किए हैं। ये आपका हो जाएगा इसका ए का पूरा उत्तर। इसी में आपका सब कुछ हो जाए। इसमें आपको ए नहीं है कि ए का आपको ए क्वेश्चन नंबर ए का ए इसमें अलग लिखना था, एक का बी अलग लिखना था और एक का सी अलग लिखना, ऐसा ना कुछ भी नहीं था, ठीक है। जो लोग यहाँ पर समझदार होंगे, यहाँ पर पेपर पहले ऐसे दे दिए होंगे, उनके लिए अच्छा था। अब यहाँ पर आते हैं दोस्तों, जो कि दूसरा जो Practical था वो वाट मीटर से संबंधित था। वाट मीटर का आपको कहा गया था, तो देखिए दूसरा का सभी लोग मिला लीजिएगा। यदि आपने लिखा होगा विभिन्न प्रकार के वाट मीटरों का अध्ययन करके परिपथ में इसका उपयोग करें, जैसे कि इसमें वाट मीटर कहा गया था, दो वाट मीटर का प्रयोग करके इसमें कहा गया था, तो विभिन्न मतलब कि दो या तीन वाट मीटर को भी आप कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसमें दो ही करना था तो विभिन्न की जगह आप दो लिख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद साथियों इसके बारे में थोड़ा सा आपको लिखना था परिचय में, जिससे कि वाट मीटर किसी भी वैद्युतिक परिपथ की शक्ति अर्थात वोल्टेज ज्ञात करने के लिए प्रयोग होता है। वाट मीटर मापन यंत्र डायनामोमीटर प्रकार के प्रेरण मोटर एवं डिजिटल प्रकार के होते हैं, जिनका उपयोग परिपथ को आवश्यकता के अनुसार करते हैं। ये आपका हो जाता है परिचय में। इसके बाद साथियों यहाँ पर आपका आता है आवश्यक उपकरण और सामग्री, मतलब किस किस उपकरण का इसमें प्रयोग किया जाता है। इसमें कम्बिनेशन प्लायर का उपयोग किया जाता है, जो कि कम्बिनेशन प्लायर का जो यानी लंबाई की बात करें तो 200 mm होता है, जो कि 150 से स्टार्टिंग होता है, 150 से 200 mm होता है। तो इसको आप लिखते हैं तो और भी अच्छी बात है, और भी आपको अच्छा अंक प्राप्त होगा। इसके बाद यहाँ पर इंसुलेटेड टेप होगा, वाट मीटर होगा, संयोजन लीड होगा, ये आपको लिखना है। और उसके बाद आगे आपको लिखना था ईटीसी, मतलब कि और भी हो सकते हैं जो कि यहाँ पर लिखा नहीं गया है। इसके बाद साथियों आप नीचे आ जाइए। अब यहाँ पर आपको हेडिंग दागना था सुरक्षा सावधानियाँ और निर्देश। इसमें आपको क्या करना था, देखिए पहले में लिखना था कनेक्शन कसे होने चाहिए अन्यथा परिणाम प्रभावित हो सकता है, मतलब कि कनेक्शन पे प्रभाव पड़ सकता है। दूसरी बात, रीडिंग सावधानी पूर्वक ले, त्रुटिपूर्ण रीडिंग परिणाम को प्रभावित करेगी, मतलब कि रीडिंग जो अच्छे तरीके से लेनी चाहिए, नहीं तो बाद में जो इसकी मेथड है उसकी गलत रीडिंग बताएगा, तो सावधानी पूर्वक इसको सभी करना था। इसके बाद साथियों यहाँ पर कार्यविधि में आपको लिखना था, यदि आपने कार्यविधि में लिखा हुआ कि विद्युत धारा एवं वोल्टता की गणना द्वारा किसी परिपथ की वोल्टेज ज्ञात करने की प्रणाली में विद्यमान दोषों के निवारण हेतु विभिन्न प्रकार के वाट मीटर प्रयोग किए जाते हैं। ये यंत्र निम्न प्रकार के, जैसे कि पहला डायनोमीटर, उसके बाद डिजिटल वाट मीटर। तो सबको यहाँ पर आपको इसके बारे में थोड़ी थोड़ी आपको जानकारी भी लिखनी थी, यदि आपने लिखा होगा तो अच्छी बात है। और फिगर की बात करें साथियों तो फिगर आपका कुछ इस प्रकार बनता है। वाट मीटर का आप देख सकते हैं डिजिटली वाट मीटर का कुछ इस प्रकार का बना होगा। यदि आपने अलग भी बनाया होगा वाट मीटर का, क्योंकि कई प्रकार के होते हैं, तो भी आपका सही है, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसका देख लीजिए यहाँ पर ये आपका हो जाता है क्वेश्चन नंबर दो का आंसर बिल्कुल करेक्ट। इसमें आपको सावधानियाँ, जैसे कि मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ, ये देखिए इसमें कहा जा रहा है कि measuring the power of three phase circuit using the watt meter method UPF load, मतलब यूपीएफ लोड के साथ यहाँ पर आपको वाट मीटर मेथड का पूरी यहाँ पर जानकारी देनी थी, जिसमें यहाँ पर कहा जा रहा है ये में किसी मेजर का आपको पूरा यहाँ पर वाट मीटर आपको दर्शाना था। इसमें दो वाट मीटर दर्शाया गया, लेकिन इस प्रयोग में नहीं दिया गया, इसलिए मैं आपको कवर नहीं कर पाया हूँ। लेकिन दो वाट मीटर देख लीजिएगा, वही एक ही में ज्वाइंट करके क्या कर देता है, वाट मीटर को ज्वाइन करके और आसानी से ज्ञात किया जाता है सीरीज में, तो वही आपका है, कोई अलग नहीं है। इसके बाद साथियों यहाँ पर तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो तीसरे क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था दो फेज मोटरों को समांतर क्रम में लगाकर प्रचलित करना या उसको सत्यापन करने के लिए क्वेश्चन में कहा गया था। लेकिन आप इसमें उत्तर जब इसका लिखेंगे तो आप लिखेंगे उद्देश्य में कि दो एकल फेज ट्रांसफार्मरों को समांतर क्रम में लगाकर प्रचलित करना। इसके बाद आपको परिचय में लिखना था कि कम लोड प्रदान करने वाले ट्रांसफार्मर से अधिक लोड प्राप्त करने के लिए इस प्रकार के ट्रांसफार्मरों को समांतर क्रम में लगाया जाता है। इसके लिए दोनों ट्रांसफार्मरों का वोल्टेज अनुपात अर्थात voltage ratio, phase sequence, polarity और जो इम्पिडेंस होता है उसका समान मान होना चाहिए, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। इसके बाद साथियों यहाँ पर आवश्यक उपकरण, इसमें आपको क्या लिखना था, देखिए आवश्यक उपकरण में इसमें पेचकस हो जाएगा, कम्बिनेशन प्लायर हो जाएगा, चाकू हो जाएगा, एम आई टाइप वोल्ट मीटर हो जाएगा, एकल फेज ट्रांसफार्मर हो जाएगा, जो कि ट्रांसफार्मर आपका 440 से आपका दो सौ दो, दो सौ बीस वोल्ट आपका होगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर एम आई टाइप एट मीटर होगा जो कि 10 एम्पियर का। उसके बाद पीवीसी कापर तार के दो टुकड़े होंगे और लैंप जोड़ होगा। तो इस सारी चीज़ों को आपको लिखना था, लैंप लोड होगा, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना था, सुरक्षा और सावधानियाँ लिखना था, क्योंकि बी वाले ऑप्शन में आपसे कहा जा रहा है, मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें कहा जा रहा है कि सावधानियों को देखते हुए आपको लिखना है, जो कि जो कि इसका जो इंट्रोडक्शन इसको सारी करते हुए आपको लिखना था, आप इसको पढ़ सकते हैं। इसे दूसरे बी ऑप्शन में आपको कहा गया है। तो इसको जो छात्र किए होंगे ट्रांसफार्मर वाला, अच्छी बात है, ट्रांसफार्मर वाला काफ़ी ईजी था, सबसे ईजी आपका था ट्रांसफार्मर वाला, जो कि इसका जो बनाना था चित्र कुछ अलग ही बनाना था, जैसे कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये आपका कुछ इस प्रकार का समांतर में बना था, जिसको प्राइमरी वाइंडिंग यहाँ पर और यहाँ पर प्राइमरी आपको दर्शाना था, लोड लैंप आपको यहाँ पर और 420 वोल्ट सप्लाई यहाँ से आपको दर्शानी थी, ठीक है। जो लोग किए होंगे अच्छी बात है और उनको नंबर भी प्राप्त होगा। तो इसमें आपको कोई भी हार्ड क्वेश्चन नहीं था, सब कुछ यहाँ पर इजी क्वेश्चन था। उम्मीद है दोस्तों आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा।